के लिए 23 सितंबर को पीमोदी काशी आ रहे हैं यहां वो क्रिकेट स्टेडियम के अधार्शुला रखने के साथ करोणों की सौकार देंगे इसके अलावा पीमोदी एक जण सभा को संबोधित कर 24 के चुनावी रण का विगुल भी फूंके के दरसल बीज़ेपी का पूरा फो 24 के लोग सभा चुनाव के लिए बीज़ेपी का पूरा फोकस पूरवानचल पर है पूरवानचल इसलिए भी एहम है क्योंकि विदैं सभा चुनाव में बीज़ेपी को यहां काफी नुقसान हुआ था कई जिलों में बीज़ेपी का खाता भी नहीं खुला था ऐसे में बीजेपी 24 के चुनाओं के लिए कोई रिस्क नहीं लेना चाहती और इसी वज़े से पियम मोदी लगातार काशी आते रहते हैं अब एक बार फिर से 23 सितंबर को पियम मोदी वारणसी पहुच रहे हैं यहां पियम मोदी 16 करोड की सौगा देकर पूरे पुरवांचल को साधने की कोशिश करेंगे यह भी माना जा रहा है कि घोसी उपचनाव में मिली हार के बाद पियम मोदी का वारणसी दोरा पुरवांचल की चुनावी समीन को मजबूत करने के लिए हैं पियम मोदी काशी में जनसभा को संबोधिक कर लोकसभा चुनाव दोहजार चौबिस के रणका आगास करेंगे दरसल बीजेपी पुरवांचल में अपनी पैट बढ़ाने के लिए तैयारियों में जुटी है पियम मोदी के वारणसी के तीन महीने के बीटर दूसरे दोरे से एसाफ दिख रहा है जोनोंने दोहजार चौबिस लोकसभा चुनाव के लिए यूपी की कमान संभाल ली है और उनका फोकस पूरवांचल पर होगा काशी दोरे पर पियम मोदी स्टेडियम की आधार शिला रखेंगे ये क्रिकेट स्टेडियम भगवान शिव और उनसे जुड़ी चीजों की थीम पर आधारित होगा जिसके वास्तु में डमरू, तिशूर, बेलपत्र और गंगा घाट का स्वरूप होगा स्टेडियम करीब 325 करोड रुपे की लागत से तयार किया जाएगा स्टेडियम 30.6 एकड़ में बन कर तयार होगा इसमें 30,000 दर्श्टों के बैटने की श्यमता होगी प्रधान मंत्रे नेंद्र मोधी वारनसी को अंतराश्टिय इस्टेडियम की सौगात देने जा रहे है हम इस स्वाए उसी जगह पर हैं जहां पर ये इस्टेडियम बन कर तयार होना है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि ये जो आपको विशाल जमीन दिख रही है इस्टेडियम में 30,000 दर्शक बैठ कर अंतरश्टे इस्टर के क्रिकेट मैच का लुफ्थ उठा सकेंगे इसके साथ ही इस्टेडियम में हर वो अत्याधुनिक सुविधाय होंगी जो अब तक विश्व इस्टरियर इस्टेडियम में देखी जाती रही है इसके साथ ही धार्मिक नगरी वारनसी होने के नाते इस्टेडियम का जो पूरा लुक होगा वो भी धार्मिक नगरी के अनुसारी होगा इस्टेडियम में भगवान शिव की नगरी में बन रही है इस्टेडियम इसलिए इसका सरूप भी शिव में होगा इसके वास्तू में डमरू, तरिशूल, बेलपत्र और गंगा घाट का सरूप समोहित होगा इस्टेडियम का डिजाइन त्यार किया गया है इस्टेडियम की छट अर्ध चंदरकार होगी क्योंकि जो वारनसी के गंगा घाट है वो भी अर्ध चंदरकार दिखाई देते हैं तो इसलिए इस्टेडियम का पूरा च्छत होगा वो पूरा ग्राउंड होगा वो भी अर्ध चंदरकार की रूप में होगा काशी में इस स्टेटियम के साहरे पिय मोरी पुर्वांचल की युवाओं को साधरें की कोशिश में है आधार श्ला कारकरम के दौरान कई दिक्ज़ क्रिकेटर भी शामिल होगी कारकरम को लेकर खास तयारी की गई है पुर्वान्चल का ये पहला एस्टेडियम होगा जो अंतराष्टी एस्टर का एस्टेडियम होगा यहाँ पर अंतराष्टी एस्टर के मैच भी आयोजित होंगे और ना सिर्फ मैच आयोजित होंगे बलकि यहाँ पर क्रिकेट पैक्टिस के लिए भी एक खास ग्राउंड होगा, क्रिकेट कोज भी होगे और यहाँ के जो युवा हैं उनको भी क्रिकेट से जुणने का एक अनोखा आउसर भी प्रात होगा जिसकी सुरुवाद पधानमंत्री नेंद्र मूदी करने जा रहे हैं प्यम मूदी वरणसी से सांसर हैं वहीं देश में बीजेपी के फायर ब्रांड हिंदुत के चेरे मुखमंत्री योगी आरतनात्पी बोरकपुर से ही आते हैं बीजेपी ने 2014 की लोगसवा चुनाओं में 26 में से 25 सीटों पर धीत दर्ज़ की थी मूदी और योगी सरकार ने बीटे 6 सालों में पुरवांचल के विकास पर फोकस किया है पुरवांचल एक्सवे, बोरकपुर लिंक एक्सवे, बलिया लिंक एक्सवे जैसी बड़ी परियोचनाई दरातल पर उतारी है वह यह उध्या में श्री राम जनम भूमी पर भगवान राम के भवे मंदर का निर्माण तेजी से चल रहा है चुनाओ से पहले मंदर की प्राण प्रतिष्ठा भी होगी, इसका फाइदा भी बीजेपी को मिलेगा 24 के चुनाओ में बीजेपी आस्ता और विकास के साहरे मैदान में उतरेगी दरसल बीजेपी का फोकस पुरवांचल की सभी सीटे जीतने पर है और इसी वजे से पियम मोदी लगातार काशी पहुँचकर भुरवांचल को साथ रहे है टीम न्यूज स्टेट